चेहरे के दाग धब्बे से आजकल 95 परसेंट लोग परेशान हो गए हैं। आप लोग का बहुत सारा कमेंट भी आ रहा था कि मेरे फेस पे पिंपल्स के निशान हो गए हैं, झाइयाँ हो गया है, धूप के वजह से स्किन काला पड़ गया है, आप कोई अच्छा सा नुस्खा शेयर करिए। आज आप लोग के साथ एक ऐसा फेस पैक शेयर कर रही हूँ जो कि चेहरे के दाग धब्बे को रिमूव करेगा, चाहे वो पिंपल्स के दाग हो, झाइयाँ हो, धूप के वजह से स्किन काला पड़ गया हो। पोटैटो का फेस पैक आप लोग बहुत यूज किए होंगे अपने फेस पे, लेकिन इस तरीके से अभी तक किसी ने शेयर नहीं किया होगा। आज का वीडियो बिल्कुल यूनिक होने वाला है। इस तरीके से बनाकर आप हफ्ता दिन अपने फेस पे लगा लेते हैं तो आपके फेस के रंगत ही बदल जाएगा। अगर आप स्किप कर करके देखेंगे तो पूरी जानकारी आपको नहीं मिल पाएगी, तो इसलिए रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि वीडियो को पूरा देखिए, उसके बाद इसे अपने फेस पे अप्लाई करिए। अगर आपके फेस पे दाग धब्बा नहीं भी है तब भी आप इस पैक को लगा सकते हैं। हर एक स्किन टाइप के लोग इसे यूज कर सकते हैं, ठीक है। आपका स्किन ऑयली है, ड्राई है, नॉर्मल है, सब लोग इसे यूज कर सकते हैं। तो बनाने का तरीका थोड़ा अलग है, तो आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं एक पोटैटो ली थी। उसे पहले आपको क्या करना है कि अच्छे से धुल लेना है, क्योंकि इसमें मिट्टी लगा रहता है, तो अच्छे से धुल करके साफ कर लेना है। इसका छिलका हटाकर इसे कद्दूकस कर लेना है, क्योंकि इसका रस चाहिए। आलू को मैं अच्छे से कद्दूकस कर ले रही हूँ। जो भी आप ग्रेटर का यूज कर रहे हैं बिल्कुल क्लीन होना चाहिए, उसमें मिर्च उर्च ना लगा हो। अगर मिर्च लगा होगा तो जब आप इसे फेस पे अपने लगाएंगे तो जलन होगा, तो इसलिए जो भी आप ग्रेटर का यूज कर रहे हैं बिल्कुल क्लीन होना चाहिए। उतना ही आप कद्दूकस करें जितना में कि दो चम्मच रस निकल जाए। आज का फेस पैक अगर आप सही तरीके से बनाकर हफ्ता दिन यूज कर लेते हैं तो आपके फेस पे जादू की तरह काम करेगा। अगर आप बहुत ज्यादा धूप में जाते हैं, आपको टैनिंग की समस्या हो जाती है, तो ऐसे में आप अपने फेस पे ज्यादा से ज्यादा आलू का यूज करें। आप लोग को पता है कि जो आलू होता है फेस पे ब्लीच की तरह काम करता है, स्किन के रंग को निखारता है, चेहरे के दाग धब्बे को खत्म करता है। हम सभी महिलाओं की इच्छा होती है कि हमारा फेस हमेशा खूबसूरत दिखे, चेहरे पे कोई दाग धब्बा ना हो, हमेशा ग्लो करे, लेकिन ऐसा होता नहीं है। हम इतना ज़्यादा अपने फेस पे केमिकल वाला प्रोडक्ट यूज करते हैं जो कि स्किन पूरी तरह से डैमेज कर देता है। तो अगर आप बहुत ज़्यादा केमिकल वाला प्रोडक्ट अपने फेस पे यूज करते हैं तो आज से कम कर दीजिए, नेचुरल चीज़ों का यूज करिए। नेचुरल चीज़ों में इतना पावर होता है कि आपके पूरे फेस के रंगत को ही बदल देगा, स्किन प्रॉब्लम को दूर करेगा। तो फ्रेंड आप लोग देख सकते हैं कि जो आलू था उसका रस मैं निकाल ली हूँ। तो अब इसका बनाते हैं फेस पैक। किस तरीके से बनाना है आप लोग से रिक्वेस्ट है, वीडियो पर बने रहिएगा। अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा दाग धब्बा हो गया है, आप बहुत ज़्यादा ट्रीटमेंट कर चुके हैं लेकिन फिर भी वो जाने का नाम नहीं लेता है, तो आज का वीडियो देखने के बाद आपको कुछ और अपने फेस पे लगाना ही नहीं पड़ेगा। इसे आप हफ्ता दिन लगातार यूज करके देखिए, उसके बाद जो आपको रिजल्ट मिलेगा आप खुश हो जाएंगे। तो इसमें मैं यूज कर रही हूँ चावल का आटा, ठीक है।
आपको चावल का आटा ही लेना है, इसमें कुछ आप स्किप नहीं कर सकते हैं। जो बता रही हूँ उसे आपको यूज करना ही पड़ेगा। आपके स्किन को नहीं सूट करता है तो आप इस फेस पैक को ना यूज करें। तो इसमें मैं एक चम्मच चावल का आटा डाली हूँ, आधा चम्मच नींबू का रस। बहुत सारे लोगों का ये शिकायत होता है कि मेरे फेस पे नींबू का रस नहीं सूट करता है, तो आपके फेस पे दाग धब्बा हो गया है, झाइयाँ हो गया है, तो आपको नींबू का रस यूज करना जरूरी है। इसके जगह पर आप ऑरेंज का रस भी ले सकते हैं एक चम्मच, लेकिन नींबू का रस जो होता है सबसे बेस्ट होता है दाग धब्बा को रिमूव करने के लिए। इसमें मैं आधा चम्मच ऐड कर रही हूँ गुलाब जल। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि बिल्कुल पेस्ट की तरह बन जाए, इसमें लम्स नहीं होना चाहिए, ठीक है। चावल के आटा में ऐसे प्रॉपर्टीज पाया जाता है जो कि स्किन को टाइट करता है, दाग धब्बे को रिमूव करता है, स्किन पे ग्लो लाता है। चावल के आटे के बहुत सारे फायदे हैं, बहुत सारे लोग इसे नहीं यूज करते हैं, इग्नोर कर देते हैं, लेकिन आप यूज करना शुरू कर दीजिए, जो आपको रिजल्ट मिलेगा आप खुश हो जाएंगे, आप पार्लर जाएंगे ही नहीं। जब आप नेचुरल चीज़ों का यूज करना शुरू कर देंगे तो आप पार्लर कभी भी नहीं जाएंगे। तो फ्रेंड आप लोग देख सकते हैं कि जो फेस पैक है थोड़ा सा टाइट हो गया है, तो मैं इसमें सिर्फ आधा चम्मच और ऐड कर रही हूँ गुलाब जल, ठीक है। गुलाब जल हमारे स्किन को टाइट करता है, पोर्स में जो भी गंदगी जाके बैठ जाता है उसे क्लीन करता है, टोनर की तरह काम करता है गुलाब जल। तो इसमें आपको एक से डेढ़ चम्मच गुलाब जल का यूज करना है, जितना में पेस्ट बन जाए। तो आप लोग देख सकते हैं कि फेस पैक बन गया है। अब इसे किस तरीके से फेस पे लगाना है चलिए देख लेते हैं। पैक को लगाने से पहले आपको अपने फेस को अच्छे से क्लीन करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे रॉ मिल्क से क्लीन कर रही हूँ। पूरे फेस पे लगाने के बाद सिर्फ एक मिनट के लिए ही मसाज करना है। एक मिनट मसाज करने के बाद कॉटन से अच्छे से क्लीन कर लेना है। फेस को क्लीन करने के बाद जो पैक था उसे मैं अपने फेस पे लगा ले रही हूँ। जैसे जैसे उम्र बढ़ता है स्किन प्रॉब्लम शुरू हो जाता है, बहुत सारा दाग धब्बा देखने को मिलता है, झाइयाँ हो जाता है। जैसे उम्र बढ़ना शुरू होता है स्किन प्रॉब्लम शुरू हो जाता है। तो ऐसे में आपका एज हो गया है, थर्टी के ऊपर आप हो गए हैं, तो आप अपने स्किन केयर रूटीन को सही तरीके से फॉलो करिए, जो कि मेरे चैनल पर वीडियो पड़ा है स्किन केयर रूटीन का। बहुत अच्छी जानकारी आपको उस वीडियो में मिल जाएगी कि किस तरीके से आप अपने स्किन केयर रूटीन को फॉलो कर सकते हैं। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप लोग चेक कर सकते हैं कि थर्टी के बाद आप अपने स्किन केयर रूटीन को किस तरीके से फॉलो कर सकते हैं और आपको क्या खाना चाहिए, आप अपने फेस पर क्या लगा सकते हैं, पूरा डिटेल में आपको जानकारी मिलेगा उस वीडियो में। बहुत सारे लोगों का यही क्वेश्चन होता है कि मेरे फेस पे बहुत ज़्यादा दाग हो गया है, झाइयाँ हो गई है, मैं बहुत परेशान हो गई हूँ, आप कोई अच्छा सा नुस्खा शेयर करिए। तो ऐसे में आप सबसे पहले अपने स्किन के रूटीन को सही तरीके से फॉलो करिए, हेल्दी डाइट लीजिए, भरपूर मात्रा में पानी पीजिए, उसके बाद आप अपने फेस पे पैक लगाना शुरू करिए। इतना सब कर लेते हैं तो जो भी स्किन प्रॉब्लम है, जो भी दाग धब्बा है, झाइयाँ है, रिमूव हो जाएगा।
सिर्फ फेस पैक लगाने से दाग धब्बा नहीं ख़त्म होता है, आपको थोड़ा सा हेल्दी डाइट भी लेना पड़ेगा। ज़्यादा से ज़्यादा आप पानी पीजिए, पानी पीने का भी बहुत बड़ा रोल है। इस पैक को लगाकर मैं 15 मिनट के लिए छोड़ दी थी। उसके बाद से मैं अपने फेस को पोंछ करके आप लोग को रिजल्ट दिखाती हूँ। आप ऐसे धुल भी सकते हैं, लेकिन धुलने जाएंगे तो बहुत सारा पानी लगेगा, तो सबसे पहले अच्छे से हैंकी से क्लीन कर लीजिए। आप लोग का बहुत सारा कमेंट ये भी आता है कि आपका फेस बहुत ज़्यादा ग्लो करता है, आप अपने फेस पे क्या लगाती हैं। तो जो मैं अपने फेस पे लगाती हूँ आप लोग के साथ शेयर भी करती हूँ, तो वीडियो को ध्यान से देखा करिए, उसे यूज करिए। तो फ्रेंड आप लोग देख सकते हैं कि फेस को मैं धुल कर आ गई हूँ और आप लोग मेरे फेस पे रिजल्ट देख सकते हैं, स्किन कितना ज़्यादा ग्लो कर रहा है। तो ऐसा ग्लो आपको चाहिए। अगर आपके फेस पे दाग धब्बा भी नहीं है लेकिन आप अपने फेस पे थोड़ा ग्लो लाना चाहते हैं तो इस पैक को आप ज़रूर लगाइए। लेकिन दाग धब्बा है तो वो भी रिमूव होगा, लेकिन आप जब सही तरीके से बनाकर इस पैक को लगाएंगे तभी आपको रिजल्ट मिलेगा। तो फ्रेंड आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए। आप मेरे चैनल पे पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। आगे आपको किस topic पे वीडियो देखना है वो भी कमेंट करके आप लोग बता सकते हैं, ताकि उस topic पे मैं वीडियो बना सकूं। मेरा कोई भी वीडियो अच्छा लगता है तो उसे आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। तो मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।